सोहोना में स्वास्ते विभाग के दावे फेल होते नज़र आ रहे हैं नागरी का स्पताल में केवल एक डॉक्टर है नास्पताल में दवाईया है और मरीजों को टेस्ट के लिए भी बाहर जाना पड़ रहा है मरीजो कारोप है कि डॉक्टर उन्हें दवाईया और टेस्टों के लिए बाहर का रास्ता दिखा देते हैं जिससे वो अपने आपको ठगा समहसूस कर रहे है तो अस्पताल में सिर्फ एक ही डॉक्टर है सोहना में और इससे लोग काफी परेशान है और साथ ही लोगों का ये भी कहना है कि अस्पताल में दवाईयां भी नहीं मिलती है ऐसे में उन्हें दवाईयों के लिए जहां बहार जाना पड़ता है वहीं अस्पताल में कोई टेस्ट भी नहीं होता है ऐसे में किसी को बिगर टेस्ट करवाना हो तो उन्हें बाहर जाना पड़ता है और अस्पताल में सिर्फ एक ही डॉक्टर है ऐसे में भीर काफी बढ़ जाती है क्योंकि देखने वाला सिर्फ एक डॉक्टर है मरीजों की तादाद बहुत जादा है ऐसे में लोग बेहत परिशान है और सरकार की एक तरह से योजना है दावा है कि स्वास्ते विभाग काफी अच्छा काम कर रहा है लेकिन अस्पताल में आ रहे हैं मरीजों की हालत देखकर अस्पताल में बढ़ती भीर देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि सोहना के अस्पताल के क्या हालात हैं सिर्फ एक डॉक्टर के भरोसे ये अस्पताल चल रहा है अस्पताल में ना दवाईया मिलती हैं और लोगों को टेस्ट करवाने के लिए भी बाहर ही जाना पड़ता है क्योंकि अस्पताल में सिर्फ एक ही डॉक्टर है जिसके सहारी ये अस्पताल चल रहा है स्वास्ते विभाग के दावे फिल नजर आते हैं सहुना के इस अस्पताल में